दोस्तो स्वागत आप सभी का इस वीडियो में दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तो इंडियन पोस्ट्पर बैंक में जब भी आप दोस्तो अपना एकोर्ड नमबर, कर्टमर अइडी, देट अपर तो मोल नमबर डालने के बाद जैसे register पर click करते हो then दोस्तों आपको आपना mpn वगरा set करना होता है mpn set करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पर security वाला question आजाता है ठीक है तो इसको दोस्तों आपको answer कैसे करना है अगर आप दोस्तों यहाँ पर simple है दोस्तों यह बहुत ही simple चीज़ है आप से यह question पूछ रहा है कि what is the place of your birth आपका जनम कहा हुआ था तो आप किसी कोई भी answer आप दे सकते हो लेकिन यह है कि आपका सभी answer similar नहीं होना चाहिए एक जैसा नहीं होना चाहिए ठीक है मान लिजे मेरा जनम मेरा district में हुआ तो मैं लिख दूँगा यहाँ पर district आप इस तरह कुछ भी लिख सकते हैं अपना district का नाम लिख लेना है लेकिन दोस्तों जो भी आप यहाँ पर answer दोगे ना जो भी आप answer देने वाले हो यहाँ पर वो एक बात आपको ध्यान रखना है कि एक line में ही सिप आपके answer होना चाहिए समझ रहे हो मतलब की मान लो यहाँ पर पूछा जा रहा है what is the place of your birth तो अपना birth का जो जहाँ पर जनम हुआ है उस जगा का नाम English में एक line में आपको answer दे देना है उसके बाद दोस्तो what is the first school मान लीजे मेरा नाम अस्कूल का नाम था बिर्सा High School ठीक है तो मैं यहाँ पर अपना अस्कूल का नाम लिख दूँगा सिप बिर्सा समझ रहो मतलब अस्कूल का अपना नाम नहीं लिखूँगा समझ रहो पूरा उस्कूल का नाम नहीं लिख लेना है एक लाइन में ही आपको एंसर देना है जश्ट आपको लिख देना है B.I.R.S.A कुछ भी आप अपना टाइप करके लिख सकते हैं बाकी वाट इस नेम ओफ यौर फैबरेट फ्रेंड अपना फैबरेट फ्रेंड का माल लिजे कि मेरा फैबरेट फ्रेंड का नाम है ABC कुमार ठीक है तो मैं यहाँ पर जश्ट एंसर में लिख दूँगा ABC ठीक है फैबरेट फ्रेंड नेम में ठीक है दोस्तो उसके बाद दोस्तो फैबरेट टीचर का नाम यहाँ पर है जो भी question का वो हरे question का answer आपको मात्र एक line में ही होना चाहिए ठीक है space वगरा का use नहीं करना है एक line में answer होना चाहिए और कोई भी question का answer similar नहीं होना चाहिए एक जैसा answer नहीं होना चाहिए समझ रहे हो उसके बाद दोस्तों आपको ना submit के option पर नीचे click कर देना होता है सारा question का answer टाइप करके submit के option पर click कर दो ठीक है दोस्तों जैसे ही आप submit के option पर click करोगे आपको यहाँ पर आपका जो मुगान नंबर है उसमें एक OTP आ जाएगी OTP यहाँ पर directly डाल देना है और उसके बाद दोस्तों आपका जो registration है वो आपका registration successfully हो जाएगा समझ रहे हो मतलब question answer में क्या डालना है क्या करना है मैंने आपको almost हर चीजे बता दी है ठीक है तो I hope वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like और चनल को please subscribe कर लेना और अगर कोई भी doubt हो तो आप मुझे नीचे comment कर लेना अगर फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो जरूर से जरूर आप comment करना मैं आपके हरे comment का reply करने का परियास करूँगा थैंक्यू दोस्तों थैंक्यू रचिंग वीडियो